What is up, what is up guys, मेरा नाम है Shivam, welcome to the channel guys. And आज हम बात कर रहे हैं EIP 1559 के बारे में, या रादर अगर थोड़ा मैं इसको एक बड़े अम्ब्रेला के अंडर डालूं तो ethereum के लंदन हार्ड फोक के बारे में। एंड ये जो फोकिंग का काउंटडाउन है, ये काउंटडाउन यहाँ पे हमें है 9 घंटे हमारे, मतलब शाम को अराउंड 6 बजे के आसपास ये जो ब्लॉक हाइट है वो ब्लॉक हाइट हमें देखने को मिलेगी, जिस ब्लॉक हाइट पे हमें इवेंट होगा विच इज़, uh, 12.965 का जो ब्लॉक हाइट है उस पर हमें रात को या रादर हमारे शाम को यहाँ पे ethereum का जो फोक है वो देखने को मिलेगा। ना यहाँ पे मोस्टली अग्रीमेंट सारे हो गए हैं तो हमें चेन स्प्लिट देखने को नहीं मिलेगा mostly, but just in case अगर चेन स्प्लिट होता है एंड आप किसी प्रॉपर बाइनेंस वगैरह एक्सचेंज पर अपना ethereum होल्ड कर रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कुछ भी नहीं करना है, you just have to wait. Now इसमें बहुत सारे प्रपोजल्स हैं जिसमें है EIP 1559 जो है फ़ी मार्केट चेंज, अ, 3198 जो बेस फ़ी का कोड है, 3529 जो रिडक्शन इन रिफंड्स हो जाएंगे, 3541 ये नए कॉन्ट्रैक्ट्स को रिजेक्ट करता है जो zero x E F byte से स्टार्ट होते हैं, और 3554 जो डिफ़िकल्टी बॉम्ब डिले है वो चेंज होगा। ना इसमें से सबसे जो इम्पोर्टेंट वाले हैं 3554 है और EIP 1559 है। Now EIP 1559 इन्होंने यहाँ पे भी बता रखा है क्या है। तो EIP 1559 बहुत सिंपल सा फंडा है कि यहाँ पे इंस्टेड ऑफ कि फ़ी लोग 100% लोग अपने हिसाब से डिसाइड करें और एक ऑक्शन बेस्ड मॉडल हो। ऑक्शन बेस्ड मॉडल में क्या होता है कि अगर किसी की ट्रांजैक्शन नहीं थ्रू हो रही है, एक्चुअली मैं जूम इन कर लेता हूँ आप लोगों के लिए, अगर किसी की ट्रांजैक्शन थ्रू नहीं हो रही है तो वो बंदा बोल सकता है कि मैं ज़्यादा फ़ी देने को तैयार हूँ मेरी ट्रांजैक्शन जल्दी करने के लिए, और उसकी वजह से जो है हमें दो मतलब पन-, पंद्रह बीस डॉलर के ट्रांजैक्शन पे सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ डॉलर का फ़ी देखने को मिलता है, which is ridiculous for Ethereum. तो ये बेसिकली क्या करता है कि इसमें एक बेस फी अमाउंट दे दिया जाएगा और जब अगर जो पहले वाले ब्लॉक्स हैं वो ब्लॉक्स कितने कंजेस्टेड थे, नंबर वन एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें और आ जाती है वो है कि ब्लॉक का जो साइज़ है वो भी यहाँ पे ये लोग, अ, बढ़ा रहे हैं ना। उसके बाद फिर क्या होगा बेसिकली कि अगर जो पिछला वाला ब्लॉक थे वो अगर कंजेस्टेड थे तो नेक्स्ट उसमें बेस फी जो है वो थोड़ी सी बढ़ा दी जाएगी। नाउ बढ़ा दी जाएगी का मतलब बेसिकली बहुत इसमें सिंपल सा है कि वो बेस फी जब बढ़ा दी जाएगी तो बेस फी की वजह से, और ये सारा प्रोसेस ना बाय द वे ऑटोमेटेड होगा, तो वो बेस फी की वजह से क्या होगा, जो फी है वो थोड़ी सी कंट्रोल में आ जाएगी। मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक दिन सौ डॉलर थी दूसरे दिन पाँच सौ डॉलर थी, तो वो सिचुएशन एक थोड़ी सी कम हो जाती है ना। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ केस जैसे यहाँ इन्होंने मेंशन किया एन एफ टी प्लेटफॉर्म्स। ना एन एफ टी प्लेटफॉर्म्स आप देखो ओपन सी वगैरह वो सारे ethereum के ऊपर चलते हैं, एंड उसमें प्रॉब्लम ऐसा होता है कि जब बंदा कोई ट्रांजैक्शन करना चाहे तो वो सस्ती एन एफ टी खरीद भी नहीं सकता क्योंकि ethereum का उसमें ट्रांजैक्शन फ़ी महंगा हो जाता है। तो ये सब चीज़ें जो है बेस फ़ी की वजह से लोग कर पाएंगे क्योंकि बेस फ़ी एक पार्ट होगा छोटा सा। अब इसमें एडिशनली एक और फैक्टर आ जाएगा माइनर का टिप। तो अगर आपको अपनी ट्रांजैक्शन को तेज़ करना है तो आपको माइनर को टिप देना पड़ेगा, वो एक चीज़ हो जाएगी। तो टिप की वजह से क्या होगा, माइनर को टिप मिलेगा तो माइनर फिर इंसेंटिवाइज हो जाता है आपका ट्रांजैक्शन पहले करने के लिए। नाउ एडिशनली इसका फ़ायदा क्या है, अभी ये जो बेस फी वगैरह आ रही है इसका क्या किया जाएगा, ये माइनर्स को नहीं जाएगी, ये जो बेस फी है ये बर्न कर दी जाएगी। और आपको जैसे पता है कि ये बेस फी जब हम इथीरियम पे ट्रांजैक्शन करते हैं तो हम बेस फी किस पे देते हैं, हम इथीरियम चेन पे या इथीरियम टोकन्स में गोए जिसको बोलते हैं हम, वैसे जो यहाँ पे है यहाँ पे अपनी फ़ी देते हैं। इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से इथीरियम बर्न होना स्टार्ट होगा। और जब इथीरियम बर्न होना स्टार्ट होता है तो आपको पता ही है जब कोई कॉइन बर्न होता है तो नॉर्मली उसका जो सप्लाई है वो कम होने लगता है। और इथीरियम कैसा है, इन्फ्लेशनरी है। इथीरियम का क्या होता है, हर साल थोड़ा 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 इथीरियम बढ़ता है, है ना। तो जब ये एक फैक्टर आ जाएगा उतना नहीं बढ़ेगा जितना पहले बढ़ रहा था, ठीक है। उसके अलावा अगर हम देखें कि जो ईथ 2.0 का जो चेन है, जो अपग्रेड है, वो अपग्रेड का जो उसका लॉकिंग है, स्टेकिंग है, वो लॉक भी बहुत सारा इथीरियम वहाँ पे हो रखा है दो साल के लिए। तो ऑटोमेटिकली उससे क्या होगा, जो इथीरियम की सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो कम होने लगेगी। नाउ बात की जाए अगर शॉर्ट टर्म की, तो आपने अगर देखा हो इथीरियम में हमें काफ़ी एक बड़ी जो है यहाँ पे कल रैली देखने को मिल गई है, आठ परसेंट की रैली। तो हम लोगों ने अराउंड ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर से डायरेक्ट ट्वेंटी सेवन हंड्रेड डॉलर्स का एक जंप हमें इथीरियम में देखने को मिला है। पर अगर हम वैसे इथीरियम की बात करें गाइस, तो शॉर्ट टर्म में तो आपको पता ही है जो चीज़ें हैं वो अप एंड डाउन एंड बहुत वेरी कर सकती हैं, इसमें कुछ ऐसा हम बोल नहीं सकते। पर मिड टू लॉन्ग टर्म ये इथीरियम के लिए बहुत ही बुलिश है। हो सकता है हमें यहाँ पे ये आज शाम को जो अपडेट हो रहा है उसके बाद हो सकता है हमें यहाँ पे वो एक सेल ऑफ देखने को मिले, लोग बोलें प्रॉफिट बुक कर ले। पर अगर हम मिड टू लॉन्ग टर्म बात करें, Ethereum is very strong and Ethereum ऐसी चीज़ है जो बेसिकली अभी पूरे की पूरी क्रिप्टो मार्केट को एक तरह से आप देखो ट्रांजैक्शंस को, नॉट पूरी की पूरी बट मैक्सिमम क्रिप्टो मार्केट के जो ट्रांजैक्शंस हैं वो इथीरियम संभाल रहा है। तो हम जो ये एक्सी से लेके कितने सारे जो हम अलग अलग प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं, एनएफटी में प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं, वो सारे इथीरियम ऊपर, इथीरियम के ऊपर बेस्ड हैं। So Ethereum is a very very important part of current crypto currency ecosystem. तो उसकी वजह से मैं इथीरियम को लेके लॉन्ग टर्म में बहुत बुलिश हूँ। I don't I don't see why not Ethereum can reach that price of ten thousand जो लोग बोल रहे थे। मेरे हिसाब से डेफिनेटली डेफिनेटली पॉसिबल है। क्या वो पॉसिबल है एक साल में या डेढ़ साल में? I don't think so. I think शायद आने वाले दो साल में मे बी पाँच हज़ार टच कर सकता है, बट देन हमें जो टेन थाउजेंड का प्राइस पॉइंट है वो देखने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, एज एज रेगुलेशंस और ये सब चीज़ें आ रही हैं, तो उसकी वजह से हमें शॉर्ट टर्म में काफ़ी जो है वॉलेटिलिटी पूरी मार्केट में ही देखने को मिल सकती है। बट ये था E I P one five five nine and इसमें आपके क्वेश्चंस वगैरह आप नीचे कमेंट्स में छोड़ सकते हैं गाइज। एंड एज ऑलवेज जाने से पहले अपना टेलीग्राम हमारा ऑफिशियल लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया है, लोग स्कैम जो टेलीग्राम बना रहे हैं अलग अलग नाम से, तो ये यूज़र नेम ज़रूर चेक कर लीजिए आप कौन से टेलीग्राम पे हैं, एंड डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही ज्वाइन करें और कहीं से मत ज्वाइन करें। और हम जो भी यहाँ पे इस चैनल पे करते हैं सब कुछ 100% फ्री है, आपसे कभी एक रुपया नहीं मांगा जाएगा। ना ही हमारा कोई क्रिप्टो का सिग्नल का सर्विस है, ना ही मेरा कुछ ऐसा है कि मैं आपको कुछ कंसल्टिंग करता हूँ, पोर्टफोलियो बना के देता हूँ, कुछ भी नहीं है। तो आप किसी भी शिवम से पर्सनल मैसेज पे अगर बात कर रहे हैं टेलीग्राम पे तो आप स्कैम किए जा रहे हैं, क्योंकि मैं टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज पे बात नहीं करता। दूसरी बात गाइस, ये सब में अगर आप अगर आप बेसिकली कोई भी सिग्नल सर्विस वगैरह में घुसे हैं जिसमें मेरा नाम यूज़ किया जा रहा है तो आप स्कैम किए जा रहे हैं। ऐसा हमारा कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक ही टेलीग्राम चैनल है। और इसके अलावा गाइज हमारा फाइनेंशियल फंडा नाम का चैनल भी है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पे रेगुलरली फाइनेंस, स्टॉक मार्केट और ये सब वीडियोस आते हैं। कल ही हमने वीडियो डाला था कि आप how to invest in your twenties, तो आप जब ट्वेंटीज़ में हो तो कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए। आई होप आपने वो चेकआउट कर लिया। अगर नहीं किया है तो इसका फाइनेंशियल फंडा चैनल का भी जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस। दैट इज़ इट, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा होगा गाइस तो लाइक बटन पर मुक्का मार के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। This is Shivam signing off. मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में गाइस, तब तक के लिए चाओ।